जी हाँ दोस्तों, छोटा Sidhu के पैदा होते ही Haveli पर पत्रकारों की भरमार लग गई है। भीड़ एकत्रित हो गई है, सवालों के घेरों में घिर गए हैं Sidhu के पिता Balkaur Singh जी। आखिर क्या क्या सवाल जो है पूछे गए Sidhu के फादर साहब से और क्या क्या जवाब दिया है उन्होंने, साथ ही क्या बदला लेने आया है छोटा Sidhu sidhu moosewala जी का, अपने बड़े भाई का, इन सभी सवालों के जवाब जो है Sidhu के पिता Balkaur Singh जी ने भावुक होते हुए दिए हैं। चलिए आपको बताते हैं डिटेल में आखिर क्या-क्या सवाल पूछे गए, क्या जवाब दिया है, आखिर छोटे sidhu moosewala जी का जो जन्म हुआ है आखिरकार किस लिए हुआ है, क्यों ये निर्णय लिया गया, सारी जानकारी जो है देने वाले हैं आपको। चैनल पर नए हैं और सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए सब्सक्राइब दोस्तों bollywood ki deewani चैनल को, और साथ ही बेल नोटिफिकेशन ऑल पे भी जरूर प्रेस कीजिएगा ताकि हर लेटेस्ट अपडेट की जानकारी जो होगी सबसे पहले आप तक पहुंचती रहेगी। गरीबों के मसीहा पंजाबी गायक sidhu moosewala जी के घर रविवार को किलकारियां गूंजी है। उनकी मां charan kaur जी ने बच्चे को जन्म दिया, बेटे को जन्म दिया। इससे sidhu moosewala के फैंस व परिवार में खुशी की लहर है, क्योंकि दो साल से जो था सूनी Haveli थी, मातम मन रहा था। छोटे moosewala की तस्वीरें सोशल मीडिया पर और वीडियोस काफी वायरल हो रही है, आगे वो भी आप देखेंगे। इसी बीच आपको बता दें sidhu moosewala की भाई के नाम का भी खुलासा हुआ है कि आखिरकार क्या रखा जाएगा छोटे Sidhu का नाम। सही सुन रहे हैं आप, वो भी हम आपको बताएंगे, क्योंकि moosewala के चाचा चमकौर सिंह जी का बयान जो है सामने आया है, जिसमें उन्होंने कहा है कि वे बच्चे का नाम जो है शुभदीप सिंह ही रखेंगे। सही सुन रहे हैं आप, शुभदीप सिंह ही रखा जाएगा, अलग नाम नहीं रखा जाएगा। जो कल से लोग कमेंट करके पूछ रहे थे कि हमें अपडेट दीजिए आप कि क्या नाम रखा जाएगा, और हमने भी लोगों से पूछा था कि आप भी अपने सजेशन दीजिए कमेंट सेक्शन में, तो लोगों ने कहा था कि शुभदीप ही होना चाहिए। कई लोग कह रहे थे कि शुभकरण होना चाहिए, कई कह रहे थे sidhu moosewala ही होना चाहिए, तो कई कह रहे थे Sidhu होना चाहिए। तो आपको बता दें चमकौर सिंह जी ने ये जानकारी दी है कि शुभदीप सिंह ही रखा जाएगा छोटे Sidhu का नाम। सिर्फ इतना ही नहीं, मीडिया से बातचीत करते हुए कहा कि हम अकाल पुरख के आभारी हैं कि शुभदीप सिंह को एक बच्चे के रूप में दोबारा हमारे आंगन में भेजा है वाहेगुरु जी ने। sidhu moosewala का नाम भी शुभदीप सिंह ही था, इसी के चलते बच्चे का नाम भी शुभदीप सिंह ही रखने का फैसला लिया गया है। इतना ही नहीं, moosewala जी के पिता Balkaur Singh जी ने इस खुशी के पल में अपने बेटे, बड़े बेटे sidhu moosewala जी को याद करते हुए भावुक भी हो गए, रोने लगे वो। उन्होंने कहा कि मैं अकाल पुरख वाहेगुरु का लाख लाख शुक्र करता हूं कि उन करोड़ों फैंस और प्रेस वालों का धन्यवाद करता हूं जिन्होंने Sidhu के लिए अरदास की है, प्रार्थनाएं की हैं, व्रत की हैं, मंदिर में माथा टेका है, गुरुद्वारे में जो है अखंड पाठ करवाए हैं। बच्चे का नाम पूछने पर उन्होंने बताया कि शुभदीप है। Sidhu के छोटे भाई का नाम भी शुभदीप है। Sidhu के फादर साहब ने भी ये खुलासा किया। उन्होंने बताया कि Sidhu हर माँ का बेटा और हर बहन का भाई बन गया था। जिस दिन सिद्धू ने दुनिया को अलविदा कहा, उस दिन उन्हें पता चला कि शुभदीप का कद दुनिया में कितना बड़ा है। आगे सिद्धू के फादर Balkaur Singh जी ने बड़ी ही भावुक बात कही। मीडिया कर्मियों के सामने उनके सवालों के घेरे में घिरने के बाद उन्होंने जवाब दिया कि sidhu moosewala यानी कि उनके श्रवण पुत्र को गए दो साल हो गए, उसकी हत्या के दो साल हो गए और हर दिन लाखों मैसेजेस आते हैं हमारे पास। शुभदीप एक गरीब परिवार में रहता हुआ एक बहुत बड़ी सोच का मालिक था। अगर मारने वाले मूसेवाला को एक बार भी मिल लेते तो उसे नहीं मारते। उन लोगों ने मारा जो शुभदीप से कभी नहीं मिले, उसे जानते ही नहीं थे कि शुभदीप कैसा है। अगर जान लेते तो शायद शुभदीप को मारने की सोचते ही नहीं। इतना ही नहीं दोस्तों, सवाल पूछे जाने पर, जस्टिस को लेकर सवाल पूछे जाने पर सिद्धू के फादर साहब ने जो बातें कही, जवाब दिया, उसे सुनकर आपको भी शायद क्रोध आएगा थोड़ी देर के लिए। सिद्धू के पिता Balkaur Singh जी ने साफ तौर पे कहा कि सरकार की नीतियों पर उन्होंने नाराजगी जताते हुए कहा कि देश में भय का माहौल है, व्यवसायी भी सुरक्षित नहीं है। वह सवाल पूछना चाहते हैं कि दो करोड़ का टैक्स देते हुए भी उसे जानवरों से भी बदतर मौत दी, उनकी रक्षा नहीं की गई जो सरकार के कमाऊ नागरिक हैं और सरकार का खजाना भरते हैं। वहीं दूसरी ओर हत्यारों को सरकार का संरक्षण प्राप्त है। ये किस प्रकार की चीजें हो रही है? इतना ही नहीं, आपको बता दें Balkaur Singh जी कांग्रेस पार्टी से जुड़े हुए हैं। उनके बेटे sidhu moosewala ने भी कांग्रेस की टिकट पर मानसा से विधानसभा चुनाव लड़ा था। हत्या से पहले रविवार को पंजाब कांग्रेस अध्यक्ष अमरिंदर सिंह राजा वड़िंग ने sidhu moosewala के पिता Balkaur Singh जी से मुलाकात कर उन्हें बधाई दी। इतना ही नहीं, जो पोस्ट है, जो तस्वीरें हैं, राजा वड़िंग ने अपने सोशल मीडिया अकाउंट पर जो है ट्विटर पर शेयर भी किया है। राजा वड़िंग ने पोस्ट में तस्वीर शेयर करते हुए कैप्शन में लिखा कि मैं बलकौर Sidhu जी से मिला और उनके नवजात बेटे के आगमन पर मेरी ओर से हार्दिक बधाई। वाहे गुरु जी नवजात बच्चे और पूरे सिद्धू परिवार को हमेशा स्वास्थ्य और खुशियां प्रदान करें। sidhu moosewala की Haveli में फैंस की रौनक लग गई है दोस्तों। इस वक्त हर कोई नन्हे सिद्धू को देखने के लिए और परिवार को बधाई देने के लिए पहुंच रहा है लगातार। वो लोग भी पहुंच रहे हैं जो जस्टिस के लिए कभी आवाज भी नहीं उठाते थे। ये हम नहीं कह रहे हैं, बल्कि सिद्धू के फादर साहब ने खुद कहा है, पेरेंट्स ने खुद कहा है कि जो लोग जस्टिस के लिए आवाज नहीं उठा रहे थे, इंसाफ के लिए आवाज नहीं उठा रहे थे, वो आज आ आकर बधाइयां दे रहे हैं। खैर आपको बता दें, सिद्धू के फादर Balkaur Singh जी से जब ये पूछा गया कि क्या छोटा सिद्धू लेगा बड़े सिद्धू की जगह, तो फादर साहब ने साफ तौर पे कहा कि मेरे बेटे की जगह कोई नहीं ले सकता। मैं अपने बेटे को छोटे Sidhu के अंदर ही देखता हूँ और ये मेरा Sidhu ही है, उसकी आत्मा ही है जो आज हमारे पास। ये बड़े Sidhu की क्या जगह लेगा, ये खुद ही Sidhu है जो इस दुनिया में आया है दोबारा से और वो सारे सपने पूरे करेगा जो इसके अधूरे रह गए थे। ये सारी चीजें जो हैं Sidhu के फादर साहब कहते कहते भावुक हो गए। वेल, आप कितने खुश हैं छोटे sidhu moosewala जी के आने से? जरूर अपनी राय कमेंट सेक्शन में लिखिएगा दोस्तों। धन्यवाद।